मेरा नम दॉक्टर अमोल दिपक केड़कर है मैंने लास्ट वीडियो जो बनाया था वो था बॉर्डर लाइन परस्नाइट डिसॉर्डर के बारे में और मैं वही वीडियो आज कंटीनु करने वाला हूं देखिए बॉर्डर लाइन परस्नाइटी के सिम्टम्स मैंने पिछली वीडियो में बताया है फर एग्जामपल अन्स्टेबल रिलेशन्शिप्स, मूड स्विंग्स, एंग्री अभूसी परस्नाइटी, पैरनॉइड आइडियाज, गुस्से वाला गक्ति मत्व, बार बार इसे धमकी देना, तो ऐसे सिम्टम्स हमको बॉर्डर लाइन परस्नाइटी डिसॉर्डर में दिखते हैं साथ ही में जो एक चीज में बताने वाला वो यह है कि बॉर्डर लाइन परस्नाइटी में सब्स्टेंस यूज बहुत ही कॉमनली रहता है अलकोहौल, गांजा, अफीम, बड़े शहरों में हिरोईन और कोकेन, एलस्डी, ऐसे अलग-अलग-अलग-अलग जो सबस्टेंस है वो रेगिलरली बॉर्डर लाइन परस्नाइटी में हमें दिखते हैं हमने बहुत सारे ऐसे परस्नाइटी देखे होंगी, सेलिब्रिटी देखे होंगे, फिल्म स्टार्स देखे होंगे जो रियल लाइफ में बॉर्डर लाइन परस्नाइटी है और ऐसे बहुत सारे किरदार भी इन्होंने निबाए है जो borderline personality से मिलते जुलते है For example, fashion movie में करिना कपूर या heroine movie में करिना कपूर या fashion movie में प्रियंका चोपडा ऐसे जो किरदार है जो borderline personality से बिलकुल मिलते जुलते है और उन्हें हम बोल सकते हैं कि हाँ ये व्यक्ति को borderline personality है Borderline personality के treatment क्या है? सबसे important चीज है कि symptomatic treatment हमें करना चाहिए अगर patient गुसा होता है तो उससे अपसे treatment करना चाहिए अगर patient suicidal ideas है patient के मन में तो उससे अपसे हमने treatment करना चाहिए सबसे important चीज है borderline personality disorder में वो है psychotherapy पेशन का सम्मोहन करना patient को यह समझाना कि आप जो भी चीज कर रहे है वो गलत है लेकिन at the same time patient को criticize नहीं करना patient को धिरे धिरे अपनी बात समझाना लेकिन बात उन पर लादना नहीं है अगर patient को यह समझ में आता है कि हाँ जो सामने वाला counselor है हमें धिरे धिरे वो बात समझा रहा है तो patient धिरे धिरे वो बात सुनेगा जो नहीं नहीं therapies आ रही है for example dialectical behavior therapy dialectical behavior therapy यह borderline personality disorder में बहुती काम की थरपी है यह हमने काफी बार patient पे यूज किया है और इससे patient definitely अच्छा हो सकता है साथ ही में हम patient को social skills training भी देते हैं जिससे patient अच्छा हो सकता है उसके साथ में हम third party treatment भी patient को दे सकते हैं for example जब patient को ऐसे episodes आते हैं जब patient गुस्सा करता है खुद को काटने की कोशिश करता है suicide का attempt करता है तब patient का हम video clip निकाल सकते हैं और बाद में शान होने के बाद patient को वो video clip हम बता सकते हैं और यह दिखा सकते हैं कि patient कैसा abnormally behave कर रहा है उस प्रकार से patient को ध्यान में आएगा कि मेरा behavior गलत है और मैंने ऐसा नहीं करना चाहिए जो next level of treatment है वो है ECT ECT के पहले pharmacotherapy भी बहुत important है pharmacotherapy मतलब दवाई देना ऐसे बहुत सारे anti-psychotics, anti-depressants, anti-anxiety, mood stabilizers ऐसे अलग अलग प्रकार की दवाई या आज उपलब्द है जो borderline personality में अगर हम patient को दिये तो patient अच्छी तरह पूरी तरह ठीक हो सकता है next treatment है वो है hospitalization hospitalization मतलब patient को hospital में admit करना और patient को under observation हमारे under observation रखना बहुत सारे ऐसे patients है जो घर पे बहुत तोड़फोर करते हैं, गुस्सा करते हैं, मारा मारी करते हैं आत्मत्या की कोशिश करते हैं, धमकी देते हैं, continuously mobile पे खेलते रहते हैं लेकिन जब patient को हम hospital में admit करते हैं तो हमारे under observation patient शान्त हो जाता है क्योंकि जो वातावरण है, जो space उनको घर पे मिलती है, जिसमें उनको गुस्सा आता है, वो space पूरी तरह बदल जाती है इसलिए, hospitalization करना यह बहुती important therapy है, borderline personality disorder में और जो last treatment है वो electroconvulsive therapy, electroconvulsive therapy मतलब shock treatment जो layman भाषा में हम वापरते हैं ECT से भी patient पूरी तरह अच्छा हो सकता है Borderline personality disorder यह बहुती significant बिमारी है, क्योंकि यह easily diagnosed नहीं हो पाता और सब लोग, मतलब patient और patient के जो आजवाजू के लोग है, वो सब लोग सफर करते रहते हैं लेकिन अगर आप psychiatrist के पास आते हैं, आपका जो problem है वो share करते हैं तो patient definitely अच्छा हो सकता है अगर वो बराबर treatment ले इसलिए borderline personal disorder यह बहुती important है और वो पूरी तर अच्छा हो सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो यह वीडियो को ज़रूर like करिए, share करिए मेरे चैनल को subscribe करिए, मैं जल्द ही आगे के वीडियो से लिके आऊंगा तब तक के लिए धन्यवात आपको यह वीडियो करिए